एक मुहावरा है, बकरे की मां कब तक खैर मनाएगी, जिसका अर्थ है अपराधी किसी ना किसी दिन तो पकड़ा ही जाएगा। मुंबई के पात्रा चॉल भूमि घोटाले में बहुत दिनों से बच रहे शिवसेना नेता संजय राउत को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। ईडी ने राउत से पहले उनके घर पर 9 घंटे और फिर दक्षिण मुंबई स्थित ईडी दफ्तर में 7 घंटे पूछताछ की। इसके बाद उन पर धनशोधन रोकथाम कानून के तहत कार्रवाई की गई है। इस दौरान उनके घर से 11.5 लाख रुपए भी जब्त किए गए हैं।
ed ने पात्रा चाल घोटाला मामले में संजय राउत को 20 और 27 जुलाई को तलब किया था, लेकिन संसद सत्र का हवाला देकर वे पेश नहीं हुए। इसके बाद ईडी की टीम रविवार यानी 31 जुलाई को राउत के भांडुपू स्थित घर पर पहुंची। इस दौरान ईडी की अन्य टीमों ने दादर और गोरेगांव में भी सर्च ऑपरेशन चलाया। ईडी अधिकारियों ने बताया कि संजय राउत जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं, इसलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया है। उन्हें आज विशेष पीएमएलए कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लेने की मांग की जाएगी। बता दें कि करीब 1040 करोड़ रुपए के चाल घोटाले में संजय राउत से 28 जून को ईडी ने पूछताछ की थी। सूत्रों का दावा है कि DHFL S bank घोटाले में भी संजय से पूछताछ होगी, जिसमें पुणे का कारोबारी अविनाश भोसले गिरफ्तार है। बताया जा रहा है कि दोनों घोटाले एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। वहीं गिरफ्तारी से पहले संजय राउत ने मीडिया से कहा कि उन्हें फंसाया जा रहा है, मेरे खिलाफ झूठी कार्रवाई, झूठे सबूत लोगों को मार पीट कर बनाए जा रहे हैं। ये सिर्फ महाराष्ट्र और शिवसेना को कमज़ोर करने के लिए है, लेकिन महाराष्ट्र और शिवसेना कमज़ोर नहीं होगी। संजय राउत झुकेगा नहीं और पार्टी भी नहीं छोड़ेगा। संजय राउत के वकील विक्रांत सबने ने बताया कि ईडी ने प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट सीज किए हैं, लेकिन उन्होंने पात्रा चौल से संबंधित कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं लिया है। उन्होंने दावा किया है कि ईडी ने आज सुबह संजय राउत को नया समन दिया है, जिसे स्वीकार कर लिया गया है। उसी आधार पर संजय राउत बयान दर्ज कराने ईडी कार्यालय पहुंचे हैं। उन्हें ना तो गिरफ्तार किया गया है और ना ही हिरासत में लिया गया है। संजय राउत को पूछताछ के लिए लाया गया है। बता दें कि मुंबई पश्चिमी उपनगर के गोरेगांव स्थित सिद्धार्थ नगर के पात्रा चौल का करीब 1040 करोड़ का घोटाला है। यहां की 47 एकड़ जमीन पर 672 परिवारों के घरों के पुनर्वास के लिए साल 2007 में सोसाइटी द्वारा मेहाणा और गुरु कंस्ट्रक्शन कंपनी के बीच करार हुआ था। इस करार के तहत कंपनी को 3500 से ज़्यादा फ्लैट बनाकर मेहाणा को देने थे। इसके बाद बची हुई ज़मीन प्राइवेट डेवलपर्स को बेचनी थी। DHIL के राकेश बधावन, सारंग बधावन, प्रवीण राउत और गुरु आशीष इस कंपनी के निदेशक थे। आरोप है कि कंपनी ने मेहाणा को गुमराह कर पात्रा चौल की FSI 9 अलग अलग बिल्डरों को बेचकर 901 करोड़ रुपए जमा किए। इसके बाद नया प्रोजेक्ट शुरू कर फ्लैट बुकिंग के नाम पर 138 करोड़ रुपए वसूल लिए, लेकिन 672 लोगों को उनका मकान नहीं दिया गया।
इस तरह पात्रा चौल में करीब 1040 करोड़ का घोटाला हुआ है। इसके बाद इस मामले में एफआईआर दर्ज कराई गई थी। बताया जा रहा है कि गुरु कंस्ट्रक्शन कंपनी के निदेशक रहे प्रवीण राउत संजय राउत के बेहद करीबी हैं। इस मामले में ईडी ने प्रवीण को इसी साल फरवरी में गिरफ्तार किया था। बताते हैं कि पात्रा चौल घोटाले से प्रवीण ने 95 करोड़ रुपए कमाए और वो पैसा अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को बांटा था। इसमें से 55 लाख रुपए राउत की पत्नी वर्षा राउत के खाते में आए थे। इस रकम से राउत ने दादर में फ्लैट खरीदा था। ईडी की पूछताछ में वर्षा राउत ने बताया कि ये पैसा उन्होंने फ्लैट खरीदने के लिए प्रवीण राउत की पत्नी माधुरी से लिए थे। ईडी की पूछताछ के बाद वर्षा ने पैसे माधुरी के खाते में ट्रांसफ़र कर दिए। पात्रा चौल घोटाले में संजय राउत पर अब धमकी का भी केस दर्ज किया गया है। राउत पर 2 दिन पहले उनके करीबी रहे सुजीत पाटकर की पत्नी स्वप्ना पाटकर ने फोन पर धमकाने का आरोप लगाया है। उनकी ये ऑडियो क्लिप वायरल हो गई। स्वप्ना ने दावा किया है कि इस क्लिप में राउत एक ज़मीन को अपने और सुजीत के नाम ट्रांसफ़र करने के लिए कह रहे हैं। इस दौरान वो गाली गलौज की भाषा में बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस कॉल को रिकॉर्ड कर पुलिस को भेज दे, तू जो चाहे कर ले, लेकिन ज़मीन को सुजीत और मेरे नाम पर ट्रांसफ़र कर दे। इसके बाद स्वप्ना की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है।
खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए janpravad. नमस्कार।